हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप पहुंच चुके हैं अपने favourite channel Beats For Biology पे। तो ये जो हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रहा है, आज इसमें जिक्र होगा एनिमल किंगडम का। क्वेश्चंस करेंगे 2010 से लेकर 2020 तक के जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, सारे क्वेश्चंस का आज इन डेप्थ एनालिसिस होगा। तो क्या तैयार हो तुम? चलो देखते हैं कौन-कौन बच्चे आ चुके हैं। निरंजन, गरिमा, उत्तम, राधा, प्रगति, योगेश, फिरदौस, बहुत अच्छा। चलो भाई बहुत अच्छा। नोटिफिकेशन आ चुका क्या यूट्यूब का? बहुत अच्छा। तो आज हम लोग एनिमल किंगडम में बात करेंगे। करीब 50 के आसपास क्वेश्चन है, 50 और 55 के आसपास क्वेश्चन है। और ये Beats For Biology पे ये रेगुलर चल रहा है, ये सिर्फ संडे को छोड़कर, संडे को छोड़कर मंडे टू सैटरडे ये चीजें चलेंगी। तो जैसे आज हम एनिमल किंगडम का Beats For Biology पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज कर रहे हैं, ऐसे ही कल सैटरडे का दिन है, कल मॉर्फोलॉजी की होगी। 2010 से लेकर 2020 के क्वेश्चन का इन डेप्थ एनालिसिस हम लोग यहां पे करने वाले हैं। तो सब लोग पढ़कर आए होंगे एनिमल किंगडम। और जब नीचे तुम कमेंट बॉक्स जो नीचे है हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे तुम देखोगे तो एक 4 PM का लिंक दे रखा होगा वहां पे। ये जो 4 PM का लिंक है इसमें हम Most Expected Questions करते हैं। तो आज हम लोग एनिमल किंगडम के ही Most Expected Questions करने वाले हैं। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। लिंक सबके पास सेंड कर चुके हो। अदनान, साक्षी, पूजा, गीतांजलि, ज्योति, प्रशांत, अमल, फिरदौस, अनामिका, आकांक्षा, सोनी, श्वेता, Keshav, everyone, good morning everyone. और आज दिन भी बड़ा अच्छा, मुझे मालूम नहीं था कि चैनल को वेरीफाई कैसे करते हैं, और किसी बच्चे ने ही मुझे एडवाइस दिया था कि चैनल को वेरीफाई कराने के लिए। तो तुम अब देख सकते हो Beats For Biology पूरी तरीके से वेरीफाइड चैनल है, एक ऑफिशियल टिक भी लग गया है, है ना। तो तुम्हारी बदौलत सब कुछ हो पाता है, समझ गए। तो आज से ये चैनल पूरी तरीके से वेरीफाइड हो गया और जल्दी हम लोग 2 लाख सब्सक्राइबर को भी टच कर जाएंगे। तो हमारा ये पूरा परिवार जो है वो 2 लाख से ज्यादा लोगों का परिवार। अभी तो बहुत लोग जुड़ने वाले हैं, अभी तो बहुत लोगों को जोड़ना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं फिर आज के सेशन को। चलो भाई, तो सबसे पहला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा। ये कुछ क्वेश्चन हैं जो 2020 में ही पूछे गए क्वेश्चंस हैं। ये 2020 का आया हुआ क्वेश्चन है ये।
हम्म, 2020 का क्वेश्चन है ये। Good morning, good morning everyone, good morning. चलो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आ चुका है, bilaterally symmetrical acoelomate animals are exemplified by. Animal kingdom से हर एक साल 3 से 4 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मिनिमम 3 तो आएंगे ही आएंगे। चलो तो बात आती है बायलैटरली सिमेट्रिकल। पहली बार बायलैटरली सिमेट्रिकल प्लेटीहेलमिन्थिस से स्टार्ट हुआ और एसिलोमेट भी पहली बार टर्म वही यूज करते हैं हम, तो आंसर बी आना चाहिए। जिनका भी आंसर बी आ रहा है वो बिल्कुल सही है। बायलैटरली सिमेट्रिकल मतलब अगर मैंने एक बॉडी बनाई, ये मैंने मानकर चलो एक बॉडी बनाया, ठीक है, ये मैंने एक बॉडी बनाया, अगर मैं इसको सेंटर से अगर मैं कट करूं और दो इक्वल हाफ्स में मैं इसे डिवाइड कर दूं तो ये होता है बायलैटरली सिमेट्रिकल। एसिलोमेट वो है जिसमें कोई कैविटी नहीं पाई जाती। हम लोग सिलोमेट में आते हैं, देखो ना, दिल में भी कैविटी है, दिल के चारों तरफ पेरिकार्डियल कैविटी, लंग्स के चारों तरफ प्लूरल कैविटी है, तो ऐसे कई सारी चीजें यहां पे हैं। Match the following column and select the correct option. ये 2020 का ही क्वेश्चन, ये भी पूछा गया है। Select the correct option. क्या लगता है करेक्ट यहां पे क्या है? जल्दी से बताओ करेक्ट यहां पे क्या लग रहा है तुम्हें? 6 से 15 pairs of gill slits, heterocercal caudal fin. अगर नहीं भी पता तुम्हें बी, क्योंकि एनसीईआरटी का है नहीं, तो कोई मतलब नहीं है। एयर ब्लैडर और पॉइजन स्टिंग। तो 6 से 15 पेयर गिल स्लिट्स के हैं, तुम साइक्लोस्टोम लगा रहे होगे। अगर ए का आंसर क्या आ रहा है 2, इससे ही आ रहा है हमारा आंसर 2। सिंपल सी बात, अगर मुझे मालूम है कि 6 से 15 पेयर गिल स्लिट्स किसमें होते हैं, आंसर आ चुका हमारा। क्योंकि हम ये भी जानते हैं एयर ब्लैडर जो होता है वो ऑस्टिस्थाइज में होता है, air bladder, swim bladder Chondrichthyes में नहीं होते। पॉइजन स्टिंग की बात करें ट्राइगॉन में होता है, तो डी का 1। तो कई सारे तरीके थे जिसके थ्रू हम आंसर को लगा सकते थे यहाँ पे, ठीक है। सारे ऑप्शंस को जानना जरूरी नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन मैं बता दूं हेटेरोसर्कल कॉडल फिन क्या होता है। फिन्स जानते हो, जैसे मान के चलो कोई मछली है तो मछली में निकली रहती है इस तरह से फिन, तो ये वाली फिन्स को बोला जाता है, जो पीछे साइड का होता है उसको बोला जाता है हेटेरोसर्कल कॉडल फिन। ऐसे ही पेक्टोरल फिन भी होते हैं, ऐसे ही पेल्विक फिन भी होते हैं। तो ये था दूसरा क्वेश्चन। ये भी क्वेश्चन 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है।
पूछा गया है कॉर्डेटा के लिए ट्रू स्टेटमेंट कौन सा लग रहा है? कॉर्डेटा के लिए ट्रू स्टेटमेंट कौन सा लग रहा है? चार स्टेटमेंट हैं यहाँ। पहला statement, in Urochordata notochord extends from head to tail and it is present throughout their life. In Vertebrata notochord is present during the embryonic period only. Central nervous system is dorsal and hollow. और Chordata is divided into three subphyla, Hemichordata, Tunicata and Cephalochordata. पूछा गया है इसमें ट्रू स्टेटमेंट बताना है, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। तुम्हें ये तो मालूम चल गया होगा कि सर ये तो सही है बिल्कुल, ये भी सही है बिल्कुल, क्योंकि हमारी सीएनएस डॉर्सल होती है और हमारी सीएनएस हॉलो होती है। नॉन कॉर्डेट्स की बात करें उनमें वेंट्रल होती है और उनमें सॉलिड होती है। बी भी सही है क्योंकि हमारे में नोटोकॉर्ड जो होता है वो सिर्फ एम्ब्रियोनिक पीरियड तक ही प्रेजेंट रहता है, क्योंकि आगे जाकर वही तो आगे कन्वर्ट हो जाता है वर्टिब्रल कॉलम में। बी और सी सही है। तो बात आती है डी में और ए में क्या गलत है। In urochordate notochord extends from head to tail, ये बात सेफेलोकॉर्डेट के बारे में होती तो अच्छा होता। ये यूरोकॉर्डेट में सिर्फ टेल में प्रेजेंट रहती है, ये चीज याद रखेंगे। कॉर्डेटा को तीन सब फाइला में डिवाइड तो करते हैं, लेकिन कॉर्डेटा के तीन सब फाइला ये नहीं है, यूरोकॉर्डेटा है, सेफेलोकॉर्डेटा है और वर्टेब्रेटा है। हम ये जानते हैं हेमिकॉर्डेटा नहीं होता, ट्यूनिकेटा कह सकते हैं हम और सेफेलोकॉर्डेटा भी कह सकते हैं, साथ में हमें वर्टेब्रेटा कहना चाहिए। अगर मैं कुछ साल पीछे चलूं, आज से लगभग 20 से 25 साल पहले, तो ये चीज सही बैठता, ये चीज सही बैठता। इसमें एक और वर्टेब्रेटा भी जोड़ देते क्योंकि तुम जानते हो हेमिकॉर्डेटा को पहले हम कॉर्डेटा में ही रखा करते हैं, लेकिन आज के इस मॉडर्न क्लासिफिकेशन के दौर में ये सारा कुछ बदल चुका है। तो हमारा आंसर बी और सी यहां पे जाएगा जो करेक्ट है। सबका सही आ रहा है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन होगा जो 2020 का होगा। 2020 में क्योंकि चार क्वेश्चन आए थे इस चैप्टर से। चलो भाई, वो ग्रिगेरियस है, वो पॉलीफैगस पेस्ट है, adult with radial symmetry and larva with bilateral symmetry, जिनके पास बुक लंग्स हैं और जिनके पास प्रॉपर्टी बायोलुमिनेसेंस की है। ग्रिगेरियस देखते ही मन में लोकस्टा याद आता है, तो ए का तो फोर। बस देखो कितने सिंपल होते हैं नीट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में मैच द फॉलोइंग तुम देखोगे बड़े ही सिंपल होते हैं। हम जितना कॉम्प्लेक्स बनाते हैं ना उससे बहुत ही सिंपल होते हैं नीट के। तो आंसर तो हमारा बी आ रहा है। अब एक बात नहीं समझ में आती कि ग्रिगेरियस क्या होता है।
ग्रिगेरियस और कॉलोनियल में क्या अंतर है? ग्रिगेरियस वो होते हैं जो झुंड में रहते हैं लेकिन एक दूसरे की कभी मदद नहीं करते, उन्हें हम ग्रिगेरियस कहते हैं। अगली चीज है पॉलीफैगस पेस्ट, जो बहुत सारे चीजों को खा ले वो पॉलीफैगस में आ जाएगा। तो ये बातें हम किसके बारे में करते हैं? लोकस्टा। तो चलो ए आ गया यहां पे। Adult with radial symmetry and larva with bilateral symmetry, क्या ये बातें इकाइनोडर्मेटा के बारे में है? तो स्टारफिश के बारे में है, तो ये चला जाएगा तुम्हारा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है। यहां भी डी तो यहां भी डी, अडल्ट में रेडियल सिमेट्री होगा। बुक लंग्स की बात करूं या स्कॉर्पियन में देखने को मिलता है। बायोलुमिनेसेंस की बात करें तो बायोलुमिनेसेंस यहां मिलेगा। तो ओवरऑल तुम्हारा आंसर जो है 4 1 2 3 यहां पे आ जाएगा। सिंपल है। ग्रिगेरियस जो झुंड में रहे लेकिन एक दूसरे की मदद ना करे, कॉलोनियल वो है झुंड में तो रहे और आपस में एक दूसरे की मदद करे। 2020 के ये चार क्वेश्चन पूछे गए थे। अब हमें चलना होगा 2019 की तरफ। ये 2019 का पहला क्वेश्चन यहां से स्टार्ट होता है। Consider the following features, consider the following features, जल्दी जल्दी से लगाएं। Organ system level of organisation, bilateral symmetry और true coelomate with segmentation of body. Select the correct option of animal group which possesses all the above characteristics. ये जो तीन कैरेक्टरिस्टिक्स देख रहे हो ये किन में मिलेंगे? तीनों के तीनों कैरेक्टरिस्टिक्स, तीनों के तीनों कैरेक्टरिस्टिक्स किस में मिलेंगे? सबसे पहली बात हमें यह समझना होगा सेगमेंटेशन ऑफ बॉडी। ये हम जानते हैं सेगमेंटेशन पूरे के पूरे एनिमल किंगडम में ऐसे तीन ही फाइलम हैं जहां मिलती है सेगमेंटेशन। एक तो एनालिडा में, दूसरा आर्थ्रोपोडा में और तीसरा कॉर्डेटा में। एनालिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा, ये तीन ही ऐसे सब फाइलम हैं जहां हमें सेगमेंटेशन देखने को मिलती है। ये तीनों में ऑर्गन सिस्टम तो मिलेगा ही मिलेगा, बायलैटरल सिमेट्री भी मिलेगा, प्लस सिलोम भी पूरी तरीके से ट्रू होता है। अगर मैं कुछ पूछूं तुमसे, पहले मैं आंसर कर देता हूं, एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, कॉर्डेटा। चलो मैं अब तुमसे कुछ पूछने वाला हूं, ध्यान से सुनेंगे सारी बातों को। सबसे कुछ सवाल ओरली मैं तुमसे पूछ रहा हूं। तुमसे पूछा जाए एग्जाम में सबसे पहली बार ट्रू सिलोम कौन से फाइलम में आया, जवाब होगा एनालिडा का। सबसे पहले organ system level of organisation किसमें आया, तो जवाब होगा एस्केलमेंथिस का। सबसे पहले सर्कुलेटरी सिस्टम किसमें आया, जवाब होगा एनालिडा। सबसे पहले रेस्पिरेटरी सिस्टम किसमें आया, जवाब होगा आर्थ्रोपोडा। ये जो मैंने कुछ पॉइंट बोले हैं इंपॉर्टेंट है, अपनी एनसीईआरटी में इसको बैक कर कर लिख लेना। Question number 2, match the following है। पहला पाइला है, बोम्बाइक्स है, प्लूरोब्रैकिया है और टीनिया है।
चलो जल्दी से बताओ, इनके कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स दे रखे हैं कि फ्लेम सेल्स किनके पास, कॉम्प्लेट्स किनके पास, रेडुला किनके पास, मालपिगियन ट्यूबुल्स किनके पास। आओ देखते हैं। पाइला मोलस्का का मेंबर है, मोलस्का में तो रेडुला मिलता ही है। रेडुला वही है ना, file like grasping organ, feeding के लिए होती है। बोम्बाइक्स की बात करें तो बोम्बाइक्स आर्थ्रोपोडा का इंसेक्टा का मेंबर है, मालपिगियन ट्यूबुल्स देखने को मिलेगा। प्लूरोब्रैकिया में कॉम्प्लेट्स मिलेगा और तुम बताओगे कॉम्प्लेट्स का काम और कॉम्प्लेट्स के नंबर। कॉम्प्लेट्स के नंबर तो आठ होते हैं और उनका काम लोकोमोशन में होता है। टीनिया की बात करें, टेपवर्म, टेपवर्म में बात की जाए तो फ्लेम सेल्स होती है फॉर एक्सक्रेशन पर्पस। तो ए का आंसर थ्री, ए का आंसर थ्री, डी का आंसर वन, डी का आंसर वन। सी देख लेते हैं, सी से क्लियर हो जाएगा। प्लूरोब्रैकिया की बात करें तो सी का टू, सी आ रहा है सबका आंसर, टू का आंसर सी, टू का आंसर सी आ रहा है तो तुम बिल्कुल सही हो, बहुत अच्छा। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं, question number three, question number three की तरफ चला जाए। क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं हम। ब्यूटी, ऋषिकेश, विपिन, रजत, नव्या, नैन्सी, जल्दी से बताओ। पहला है ओफ्यूरा, फिर है फाइसीलिया, फिर है पिंकटाडा और फिर है planaria. Match the following genera with their respective phylum. Orissa NEET 2019 का सवाल। बड़ा सिंपल सा काम है, उनके जो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म है उन्हें ही तो बताना है तुम्हें, सिंपल सा नाम है। ओफ्यूरा की बात करें ब्रिटल स्टार, नीचे से चलते हैं प्लेनेरिया प्लेटीहेलमिन्थिस का मेंबर है, फोर का टू। पिंकटाडा पियरलोस्टर मोलस्का का मेंबर है, थ्री का वन, थ्री का वन। मुझे लगता है आंसर आ चुका है, आंसर आ चुका है, थ्री का बी आना चाहिए। आंसर क्लियर है सबका, थ्री का बी। देखो भाई, Ophiura brittle star, Physalia Portuguese man of war, Pinctada pearl oyster और प्लेनेरिया, वैसे साइंटिफिक नेम इसका डुजेशिया, डुगेशिया बोलते हैं इसे, और बाकी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म। तो जितने भी फाइलम है ना, पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, सबके तुम्हें इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म पता होने चाहिए। डायरेक्ट कोई भी चीज पूछा जा सकती है, है ना। सिंपल ही सवाल पूछा गया था। जैसे मान के चलो मैं डायरेक्ट तुमसे बोल दूं कि स्कॉर्पियन किसमें है तो आर्थ्रोपोडा, नेरिस किसमें है तो एनालिडा, वुचरेरिया किसमें है तो एस्केलमेंथिस। तो ये डायरेक्ट पता होना चाहिए तुम्हें। आओ अगले क्वेश्चन में चलें, क्वेश्चन नंबर फोर में चलते हैं। Which of the following animals true coelom किनके पास विद बायलैटरल सिमेट्री। दो शर्त लगे हैं, पहला ट्रू सिलोम होना चाहिए, दूसरा बायलैटरली सिमेट्री होना चाहिए। ये दो शर्त के साथ कौन सा है जो बिलोंग कर रहा है?
जल्दी से बताओ, दो शर्त लगे हैं यहाँ पे, कौन सी चीज बिलोंग कर रही है इसके साथ? ट्रू सिलोम होना चाहिए, ट्रू सिलोम होना चाहिए और बायलैटरल सिमेट्री होना चाहिए। अडल्ट की बात करें तो रेडियल सिमेट्री होता है, एस्केलमेंथिस में स्यूडोसिलोम मिलता है, प्लेटीहेलमिन्थिस में ट्रू सिलोम नहीं मिलेगा। आंसर हमारा डी जाएगा। फोर का आंसर हमारा डी है। गरिमा, पूजा, बहुत अच्छा, नैन्सी, मुबारक, छाया, रतन, तेजस्वी, गजब। आओ पांचवें में चलें। Which of the following animals does not undergo metamorphosis? Metamorphosis वो चीज होती है जब लार्वा एडल्ट में बदल रहा होता है, अपने स्टेजेस को वो चेंज कर रहा होता है, लार्वा से एडल्ट पहुँचने तक की पूरी जर्नी मेटामॉर्फोसिस कहलाती है। तो लार्वा से आगे एडल्ट बनना ऐसा किसमें नहीं होता है? Does not undergo metamorphosis, does not undergo metamorphosis. तो क्या लगता है, क्या लगेगा? जिनके लार्वा नहीं बन रहे, जिनके लार्वा नहीं बन रहे वही तो आंसर हो जाएगा। अर्थवॉर्म लार्वा नहीं, डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है अर्थवॉर्म में, और हम ये बात जानते हैं। ट्यूनिकेटा की अगर मैं बात करूँ, अभी जस्ट हमने देखा यूरोकॉर्डेटा में लार्वा की बात करते हैं हम। मॉथ आर्थ्रोपोडा का मेंबर है, लार्वा तो बनते ही हैं ज्यादातर में। स्टारफिश की बात करें, अरे इसमें तो लार्वा और एडल्ट की बात ही चलती है, तभी तो सिमेट्री की बात बोलते हैं ना, तो ये भी गलत, आंसर हमारा ए जाएगा, क्योंकि इसमें कोई लार्वा नहीं बनता। डायरेक्ट अर्थवर्म अपने बच्चे जो देते हैं ना, उनमें भी अर्थवर्म ही होता है, तो डायरेक्ट डेवलपमेंट है, तो क्यों बात करेंगे मेटामॉर्फोसिस की। मेटामॉर्फोसिस का मतलब मैं सिंपल से एग्जांपल से अगर बताऊँ, एक मानकर चलो टैडपोल है, टैडपोल को बनना है फ्रॉग, तो टैडपोल जब फ्रॉग बन रहा है तो टैडपोल को जब तुम देखोगे ना तो पता ही नहीं लगा पाओगे कि आगे चलकर यही फ्रॉग बनने वाला है क्या। कई सारे स्टेजेस से बदलता हुआ ये फ्रॉग में जाएगा। ऐसे ही मैं बात करूँगा कॉकरोच के बारे में, तो कॉकरोच के जब निम्फ को तुम देखोगे तो पता ही नहीं लगा पाओगे कि ये कॉकरोच ही आगे बनने वाला है। तो कई सारे बातें हैं यहाँ पे, याद रखेंगे ये। क्वेश्चन नंबर सिक्स, उस वर्टेब्रेट को पहचाने जिनके पास क्रॉप है और जिनके पास गिजार्ड है, उनके डाइजेस्टिव सिस्टम में, उनके पास क्रॉप है, उनके पास गिजार्ड है डाइजेस्टिव सिस्टम में। एनसीईआरटी ने पहले ही लिख रखा है वर्टेब्रेट, क्योंकि अगर इनवर्टेब्रेट बोलता, बोलता तो तुम कह देते कि ये चीज तो हमें कॉकरोच में भी मिली है, क्रॉप और गिजार्ड। गिजार्ड को जहाँ एनसीईआरटी प्रोवेंट्रिकुलस कहती है, तो उस वर्टिब्रेट का नाम बताएं जहां क्रॉप और गिजार्ड देखने को मिलता है। सबका आंसर भी आ रहा है आंसर सी, एव्स, जिन्हें हम बर्ड्स कहते हैं, जिन्हें हम बर्ड्स कहते हैं। इनमें क्रॉप होता है ताकि खाने को स्टोर किया जा सके, इनमें गिजार्ड होता है ताकि खाने को ग्राइंड किया जा सके। गिजार्ड का एक और नाम प्रोवेंट्रिकुलस होता है in the case of cockroach. तो क्रॉप का काम फूड को स्टोर करना जैसे हमारा स्टमक करता है, गिजार्ड का काम ग्राइंडिंग जैसे हमारा दांत करता है। तो ओवरऑल आंसर सी जाएगा। वर्टिब्रेट है तो वर्टिब्रेट में चीजें आती हैं ये सब। क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा गया is not a homeotherm. हम लोग होम्योथर्मस हैं, हम लोग वार्म ब्लडेड हैं। बोला गया इनमें कौन सा होम्योथर्म नहीं है, कौन सा होम्योथर्म नहीं है इनमें से। मैक्रोपस कंगारू को कहते हैं, चिलोनी टर्टल को कहते हैं, कैमलस कैमल को कहते हैं, सीटाकुला पैरट को कहते हैं। तो इनमें से होम्योथर्म कौन नहीं है? मैंने इनके बगल में इनके क्लासेस के नाम लिख रखे हैं। मैक्रोपस मैमलिया से बिलोंग करता है, चिलोनी रेप्टाइलिया से बिलोंग करता है, कैमलस मैमल से बिलोंग करता है और सीटाकुला एव्स से बिलोंग करता है। और हम ये बात अच्छी तरीके से जानते हैं कि एव्स और मैमल्स जो होते हैं वो होम्योथर्मस होते हैं, मतलब वो वार्म ब्लडेड होते हैं। तो आंसर हमारा बी चला जाएगा, क्योंकि चिलोनी रेप्टाइलिया में आता है और हम ये भी जानते हैं कि जो रेप्टाइल्स होते हैं वो कोल्ड ब्लडेड होते हैं, है ना। तो बस ये बात याद रखेंगे कि एव्स और मैमल्स ही सिर्फ वार्म ब्लडेड होते हैं, इनके अलावा सब कोल्ड ब्लडेड होते हैं। अगर तुम्हें मैं जैसलमेर साथ में लेकर चलूं तुम वहां भी सरवाइव कर जाओगे। अगर मैं तुम्हें सियाचिन ले चलूं वहां भी तुम सरवाइव कर जाओगे। सियाचिन में इतनी ठंड पड़ती है कि हड्डियां बर्फ तक बन जाती हैं। तो इतने ठंड में भी हम सरवाइव कर रहे हैं, हमारे देश के जवान वहां सरवाइव कर रहे हैं ना, देश की रक्षा कर रहे हैं ना सियाचिन में भी, और जैसलमेर में भी कर रहे हैं, इतनी कड़ाके की गर्मी में भी और उतना ठंड में भी कर रहे हैं। ये मैमल्स के ही पास ये प्रॉपर्टी है जिसके कारण वो अलग-अलग हैबिटेट में एग्जिस्ट कर पा रहे हैं। ऐसा चीज रेप्टाइल्स में नहीं मिलेगा, ऐसा चीज हमें कभी फिशेस में देखने को नहीं मिलेगा, एम्फीबियंस में देखने को नहीं मिलता ये चीज। सेवन का आंसर बी। क्वेश्चन नंबर एट में आए, important characteristic that hemichordate share with chordate. Hemichordate और कॉर्डेट में क्या ऐसा है कि दोनों में खास मिल रहा है, जल्दी से बताएं। नीट 2017 का सवाल है। Important characteristic that hemichordate share with chordate. Hemichordate में वेंट्रल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड होगा? नहीं, हेमीकॉर्डेट में तो हो सकता है, कॉर्डेट में जब भी नर्व कॉर्ड की बात करते हैं डॉर्सल ही बात करते हैं, ये तो नहीं हो सकता कभी।
Pharynx with gill slits, बिल्कुल दोनों में गिल स्लिट्स देखने को मिलते हैं, फेरेंजियल गिल स्लिट्स जिनको बोला जाता है। तो आंसर तो हमारा क्या चला जाएगा, बी चला जाएगा। बी अगर आ रहा है तुम्हारा, तुम बिल्कुल सही हो। आंसर क्या चला जाएगा भाई, B. Pharynx without gill slits नहीं, दोनों में गिल स्लिट्स मिलते हैं। गिल स्लिट्स हम में भी कभी मिलता था जब हम एम्ब्रियोनिक पीरियड में थे, लेकिन सब कुछ खत्म हो चुका आज, आज कुछ भी नहीं है क्योंकि लंग्स उससे कहीं बेहतर है। अब एक बात मैं अगर तुम्हें बताऊं, इवोल्यूशन में तुमने एक लाइन भी पढ़ा होगा, ओंटोजेनी रिकैपिटुलेट्स फिलोजेनी। मतलब सिंपल वे में कहूं तो ओंटोजेनी रिपीट्स फिलोजेनी। हमारे बर्थ के टाइम पे वो सारे कैरेक्टर आ जाते हैं जो हमारे इवोल्यूशन, इवोल्यूशन में कैरेक्टर थे। हम फिशेस के भी कैरेक्टर में आते हैं, एम्फीबियंस के भी कैरेक्टर में आते हैं, रेप्टाइल्स के भी कैरेक्टर में आते हैं। जब हमारी नौ महीने की जो जर्नी चल रही होती है, तो जब तुम इनिशियल स्टेजेस के डायग्राम देखोगे तो तुम्हें लगेगा ऐसा, ठीक है। तो एट का आंसर यहां पे बी चला जाएगा। और हेमिकॉर्डेट में नोटोकॉर्ड की जगह एक खास चीज होती है जिसको हम बोलते हैं स्टोमोकॉर्ड। क्या बोला जाता है? स्टोमोकॉर्ड। ये बात याद रखेंगे, इसमें नोटोकॉर्ड नहीं होता, इनमें खास चीज होती है जिनको बोला जाता है स्टोमोकॉर्ड। एनसीईआरटी में ऐड हुआ है stomochord. Which among these is the correct combination of aquatic mammals? जितने भी मैमल्स यहां पे हैं वो बताने हैं तुम्हें एक्वेटिक मैमल्स कौन-कौन से हैं। एक्वेटिक मैमल्स कौन-कौन से हैं जल्दी से बताएं। एक्वेटिक मैमल्स वैसे मैमल्स जो सिर्फ पानी में होते हैं। ट्राइगॉन की बात करें तो ये मैमल नहीं है। ट्राइगॉन की बात करें तो ये स्टिंगरे, ये मैमल नहीं है, ये फिशेस के कैटेगरी में आती है। शार्क मैमल नहीं है। कई बच्चों को ये बात ताजुब लगती है जिस बच्चे ने नहीं ध्यान दिया कभी अच्छे से। वेल को हम मछली कह देते हैं, वेल मछली नहीं होती, वेल मैमल के कैटेगरी में आती है। डॉल्फिन मछली नहीं होती, डॉल्फिन मैमल्स की कैटेगरी में आती है। सील भी मैमल के ही कैटेगरी में आती हैं जो कि ठंडे जगहों पे देखने को मिलते हैं ज्यादातर। तो वेल, डॉल्फिन और सील्स ये एक्वेटिक मैमल्स हैं, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन, हॉर्स का ऑर्डर मैंने पहले भी बताया है द लिविंग वर्ल्ड में भी ये क्वेश्चन। हॉर्स का ऑर्डर बताएं। जब ह्यूमन के ऑर्डर की बात आती है तो प्राइमेटा आता है। अगर बात चली टाइगर की, टाइगर की, कैट की, डॉग की, तो उसका ऑर्डर कार्निवोरा आता है। प्राइमेटा, कार्निवोरा, रोडेंसिया, सब में मैंने आखिरी में ए लगाया। इसमें देखो आखिरी में ए किसमें लगा है, पेरिसोडेक्टाइला।
बात समझ में आई? एग्जाम में जब ये क्वेश्चन आया किसी बच्चे को मालूम नहीं था, कभी किसी ने हॉर्स का ऑर्डर आज तक नहीं पढ़ा था और पढ़ाया भी नहीं जाता, क्योंकि ऐसे दुनिया में इतने सारे 17 से 18 लाख स्पीसीज हैं, सबका ऑर्डर कैसे याद रखेंगे हम। यहां दिमाग लगाना होता है कि जब सबके लास्ट में हम जानते हैं सफिक्स ए ऐड होती है, तो ऐसे ही तो यहां पे हॉर्स का यह आ गया सिंपल सा। तुमसे पूछा जाता कि बताएं हॉर्स का फैमिली कौन सा है, तो लगा कर आना चाहिए था डी। हॉर्स का ऑर्डर पूछा तो लगाएंगे ए, क्योंकि फैमिली का सफिक्स हम एनिमल के केस में जानते हैं कि ए ई होता है। क्लियर है ना बात? आगे बढ़ते हैं। अभी तक बताएं टोटल 14 क्वेश्चन हुए हैं, 14 में 14 किसके सही हैं? Out of 14, out of 14। Equus घोड़े को बोलते हैं अमल, सुप्रिया, उमा, पूजा, रश्मि, संदीप, फिरदौस, ज्योति, सोनम, विकास, विजय लक्ष्मी, पूजा शर्मा, नैन्सी, रश्मि, शिवी, प्रवीण, शमा, प्रशांत, जादव, फिरदौस, अनामिका, रतन, सुमेध। बहुत शानदार। आगे बढ़ते हैं। लगभग सारे बच्चों के लगभग 10 से ऊपर ही हैं। बहुत अच्छा। जो लोग टाइम पे नहीं आ पा रहे हैं टाइम पे आया करें। रोज ये सेशन स्टार्ट होती है मंडे टू सैटरडे सुबह 10 बजे ये सेशन स्टार्ट होती है, समझ गए? क्वेश्चन नंबर 11, किसके केस में बात करें? पॉरीफेरन्स के केस में। स्पंजोसिल की बात की जा रही है, जो उसके अंदर में कैविटी होती है, उसमें लाइनिंग होती है कुछ फ्लैजिलेटेड सेल्स की। वो सेल्स जिनमें फ्लैजिला हैं उनका नाम बताएं, वो सेल्स का नाम बताएं जिनमें फ्लैजिला है। पहला नाम दे रखा है ऑस्क्यूला, जिसे ऑस्क्यूलम कहते हैं। कोइनोसाइट्स दे रखा है, मेसेनकाइमल सेल्स दे रखा है जो उनकी बॉडी में सेल्स मिलेंगे, बॉडी के दीवारों पे सेल्स जो मिलते हैं। और एक आखिरी है ओस्टिया, जिसमें ओपनिंग होती है। क्या मैं कह दूं आंसर बी जाएगा, कोइनोसाइट्स। इनका एक और नाम बताओ जरा, कोइनोसाइट्स का एक और नाम बताओ, क्या बोलेंगे? कोइनोसाइट्स का एक और नाम कॉलर सेल्स होता है, कोइनोसाइट्स। कोई तुमसे पूछे ना मेशवर्क ऑफ सेल्स किसमें मिलेगा, कौन सा ऐसा फाइलम है, यही वो फाइलम है पॉरीफेरा, जिनमें एक सेल नहीं गुच्छे मिलते हैं सेल के। ठीक है। Question number 12, choose the correct statement. Choose the correct statement choose करना है। पहला है कि all mammals are viviparous, all cyclostomes do not possess a jaw and paired fins, all reptiles have three heart chambered, all Pisces have gills covered by an operculum. पहला स्टेटमेंट गलत हो गया क्योंकि दुनिया के सारे मैमल्स विविपैरस नहीं होते हैं। हमें तो मालूम है ना ऑर्निथोरिंकस, डक बिल्ड प्लैटिपस, वो तो ओविपैरस होता है, तो ये तो स्टेटमेंट गलत हो गया फिर तो।
All cyclostomes do not possess jaws and all cyclostomes do not possess jaws and paired fins, ये भी बात हम जानते हैं, इसका कोई एक्सेप्शन तो है नहीं। ठीक है भाई, ये सही लग रहा है हमें। साइक्लोस्टोम्स के पास वैसे जॉ भी नहीं होता, जॉलेस फिशेस कहा जाता है इन्हें। All reptiles have three chambered heart, नहीं, क्रोकोडाइल के पास तो चार चैम्बर होते हैं ना। All Pisces have gills covered by an operculum, अरे ऑल पाइसेस कह दो, कैसे गल, गलत है ना ये चीज। ऑल पाइसेस में कॉन्ड्रिस्थाइज भी आ गया, ऑस्टिस्थाइज भी आ गया, और हम ये बात अच्छी तरीके से जानते हैं कि ऑस्टिस्थाइज में ऑपरकुलम होता है, कॉन्ड्रिस्थाइज में नहीं होता। ऑल पाइसेस कैसे कहोगे यार? आंसर बी, ट्वेल्व का आंसर बी आ रहा है, तुम बिल्कुल सही हो। ट्वेल्व का आंसर बी आ रहा है कई लोगों का, दीपिका मिश्रा, विकास, सत्यम, सुप्रिया, अनीशा, शमा, फिरदौस, दिया, अंजना, प्रगति, शालू, बहुत अच्छा, शिवाकांत, सबके आंसर ज्यादातर बी आ रहे हैं। Choose the correct statement. Question number thirteen, which one of the following characteristics is not shared by birds and mammals? Birds and mammals में कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स शेयर नहीं होती, बस ये बताना है तुम्हें, कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स शेयर यहां पे नहीं होती, तो जल्दी से बताएं। Not shared by birds and mammals, आओ देखते हैं जरा। बर्ड्स में विविपैरिटी नहीं, दोनों में ये चीज शेयर नहीं हो रही है। वार्म ब्लडेड दोनों का, ऑसिफाइड इंडोस्केलेटन, हड्डियां दोनों में होती हैं, ब्रीदिंग लंग्स में। आंसर आ गया ए, क्योंकि बोला गया not shared बोला गया है ना, not shared बोला गया तो आंसर आ जाना चाहिए थर्टीन का ए आना चाहिए आंसर। थर्टीन का ए अगर आ रहा है तुम बिल्कुल सही हो, ठीक है। विविपैरिटी, क्योंकि बर्ड्स में ओविपैरस है, मैमल्स तो विविपैरस हैं। ऑलवेज होल्ड्स ट्रू पूछा गया है, जिसमें कोई एक्सेप्शन ना हो, इसके रिगार्डिंग ये क्वेश्चन तुमसे पूछा जा रहा है। तो जल्दी से बताएं क्या लग रहा है आंसर, क्या लग रहा है आंसर, जल्दी से बताएं। True for corresponding group of animals, always holds true, तो इसमें सोचना होगा तुम्हें जरा। ऑलवेज होल्ड्स ट्रू तुमसे पूछा जा रहा है, ऑलवेज होल्ड्स ट्रू, जल्दी से सोचें और जल्दी से बताएं। ऑलवेज होल्ड्स ट्रू, आओ देखते हैं। Possesses a mouth with an upper and a lower jaw. Chordata की बात करें तो हमेशा जॉ हो जरूरी नहीं है, साइक्लोस्टोम्स में जॉ नहीं होता है। Three chambered heart with one incompletely divided ventricle, अरे नहीं, क्रोकोडाइल में तो चार चैम्बर होते हैं। तुम सोच रहे हो पिछले वाले से लिंक है ये क्वेश्चन।
कार्टिलेजिनियस एंडोस्केलेटन, हाँ ये बात जरूरी है कि कॉन्ड्रिस्थाइज अगर हैं तो कार्टिलेज के बने हुए एंडोस्केलेटन तो होंगे ही होंगे। विविपैरस की बात करूं, मैमलिया हमेशा विविपैरस नहीं होता यार, ऑर्निथोरिंकस तो ओविपैरस होती है, डक बिल्ड प्लैटिपस जिसे कहते हैं। 14 का आंसर सी आ रहा है, बहुत शानदार। आगे चलें, question number 15, which of the following feature is not present in the phylum Arthropoda? Phylum Arthropoda में कौन सा फीचर प्रेजेंट नहीं है? इससे सिंपल सवाल ही नहीं हो सकता, सोचो जरा। मेटामेरिक सेगमेंटेशन मिलती है आर्थ्रोपोडा में, मेटामेरिक सेगमेंटेशन मिलती है। काइटिनियस एक्सोस्केलेटन की भी अगर बात करें तो काइटिन वहां भी मिलता है। ज्वाइंटेड अपेंडेजेस तो हैं ही। पैरापोडिया की अगर बात करें तो पैरापोडिया आर्थ्रोपोडा का फीचर नहीं है, सॉरी यार, पैरापोडिया की अगर बात करें, सॉरी सॉरी सॉरी, पैरापोडिया की अगर बात करें, उफ, पैरापोडिया की अगर बात करें तो ये जो पैरापोडिया है ये फीचर जो होता है ये एनालिडा का फीचर होता है। पैरापोडिया जो फीचर है ये किसका फीचर है? ये पैरापोडिया किसका फीचर है भाई? एनालिडा का फीचर है, ठीक है। पैरापोडिया किसका फीचर है? एनालिडा का ये फीचर होता है। तो यहां पे बोला गया था आर्थ्रोपोडा का फीचर कौन नहीं है, है ना। तो सिंपल सी चीज है, आगे बढ़ें। Question number 16, question number 16, जल्दी से लगाएं। Question number 16, body having meshwork of cells. Cells एक नहीं, बहुत सारे सेल्स हैं, बहुत सारे सेल्स हैं। इंटरनल कैविटीज है जिनमें फ्लैजिलेटेड सेल्स हैं, बात किया था हमने कोइनोसाइट्स का। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, मतलब लार्वा तो बनता होगा। तो ये कौन से फाइलम के ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? कौन से फाइलम के ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? क्या ये फाइलम पॉरीफेरा है? क्या ये फाइलम पॉरीफेरा है? अरे पॉरीफेरा में याद करो ना, क्या जब कभी भी हम पॉरीफेरा की बात करेंगे तो क्या हम हमेशा कोइनोसाइट की बात करेंगे? क्या हम हमेशा इनडायरेक्ट डेवलपमेंट की बात करेंगे? क्योंकि लार्वा वहां भी बनता है, पैरेन्काइमुला वगैरह तुमने शायद नाम सुना होगा, है ना। आगे बढ़ते हैं। मेटाजेनेसिस रेफर्स टू, मेटाजेनेसिस, चलें भाई लगाएं आंसर। मेटाजेनेसिस, मेटाजेनेसिस किसमें मिलेगा देखने को? मेटाजेनेसिस किसमें मिलेगा देखने को?
मेटाजेनेसिस ओबेलिया, मेटाजेनेसिस का मतलब तुमसे पूछा है, आंसर डी आ रहा है, तुम बिल्कुल सही हो। आंसर अगर तुम्हारा डी आ रहा है क्योंकि मेटाजेनेसिस ओबेलिया में मिलता है, फाइशेलिया में मिलता है, जिसमें मैं बताता हूं कुछ तुम्हें याद आएगा। अगर मैं बोलूं सेक्सुअल का कन्वर्जन एसेक्सुअल में अगर हो रहा है और अगर एसेक्सुअल सेक्सुअल में बदल रहा है, इसी चीज को हम मेटाजेनेसिस कहते हैं। अगर सेक्सुअली एसेक्सुअली मान के चलो कोई स्टेज है तो वो अगर सेक्सुअली बदले, अगर वो सेक्सुअली बदले तो हम इसे बोल देते हैं, अगर मान के मैंने उल्टा ही लिख दिया यार, अगर मेडुसा का कन्वर्जन पॉलिप में हो रहा है तो ये सेक्सुअली होगा, पॉलिप का मेडुसा में हो रहा है तो ये एसेक्सुअली होगा, है ना। तो ये सिंपल सी बात, इसी को हम ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन का नाम देते हैं, और जो चीज हमें एसेक्सुअल और सेक्सुअल फेजेस ऑफ ऑर्गेनिज्म के बीच में होता है। क्वेश्चन नंबर 18, उस फिश का नाम बताना है जो कि जॉलेस फिश है, जो कि अंडे देती है फ्रेश वाटर में, एंड हुज अमोसिट लार्वा, लार्वा का नाम इंपॉर्टेंट है यहां पे, उनका लार्वा का नाम है अमोसिट लार्वा। आफ्टर मेटामॉर्फोसिस वो ओशन को रिटर्न हो जाती है, तो उस जॉलेस फिश का नाम है क्या? उस जॉलेस फिश का नाम है क्या? जल्दी से बताएं, उस जॉलेस फिश का नाम है क्या? क्या उसका नाम पेट्रोमाइजन है? पेट्रोमाइजन जिसे लैम्प्री कहते हैं, मिक्सिन हैगफिश कहते हैं, तो इस दोनों में ही चांस लगता है। और एनसीईआरटी क्लियर कट लिखती नहीं है क्योंकि एनसीईआरटी में लार्वा का तो जिक्र है लेकिन लार्वा के नाम का जिक्र एनसीईआरटी में नहीं है, तो अमोसिट लार्वा नाम है, याद रखेंगे। तो आंसर हमारा क्या जाएगा? Petromyzon. Which of the following endoparasite of human does show viviparity? इसमें ये चीजें याद रखने वाली थी, ये एग्जाम्पल हमारी एनसीईआरटी में नहीं था, तो बताएं जरा जल्दी से, which of the following endoparasite of human does show viviparity किसमें मिलेगा? विविपैरिटी किसमें मिलेगा बताओ भाई जल्दी से, विविपैरिटी किसमें मिलेगा? तो ये बात याद रखेंगे, ट्राइकिनेलिया में देखने को मिलता है विविपैरिटी, और बाकी ये सब में हमें ओविपैरिटी देखने को मिलता है। मतलब ये सारे अंडे देते हैं और ये बच्चा देता है। जैसे तुमसे पूछा जाए आर्थ्रोपोडा में कौन सा ऐसा है जो विविपैरस है, तुम क्या बोलोगे? स्कॉर्पियन। स्कॉर्पियन क्या है? विविपैरस, वो डायरेक्ट बच्चे देता है। 19 का आंसर ए। 20, इधर नाम कैरेक्टरिस्टिक्स के और इधर नाम क्लास के, वो करेक्ट कॉम्बिनेशन चूज करना है जिसमें कोई एक्सेप्शन ही ना बने। बताएं जरा, जिनमें कोई एक्सेप्शन ही ना बने, without any exception, without any exception. जल्दी से बताएं क्या लगता है।
आओ बात करते हैं साइक्लोस्टोमेटा की। सकिंग एंड सर्कुलर माउथ, ठीक है, जॉ एब्सेंट है, ठीक है, इंटेगुमेंट विदाउट स्किल्स, ठीक है, पेयर्ड अपेंडेजेस, पेयर्ड अपेंडेजेस नहीं होते इसमें, अनपेयर्ड अपेंडेजेस हैं, पहला तो गलत। अगला एव्स में बॉडी कवर्ड विथ फेदर्स, बिल्कुल, स्किन मॉइस्ट नहीं होती इनके, गलत। मैमरी ग्लैंड मिलेगा मैमलिया में, हेयर बॉडी पे मिलेंगे, पिन्ना मिलेगा, टू पेयर्स ऑफ लिम्स मिलेंगे, ये कहीं ना कहीं सही लग रहा है हमें पूरी तरीके से। कॉन्ड्रिस्थाइज की बात करें तो माउथ वेंट्रल में होगा, गिल्स विदाउट अपरकुलम होगा, स्किन माउथ यहां पे वेंट्रल ऑपरकुलम नहीं, स्किन विथ प्लेक्वाइड स्केल्स और परसिस्टेंट नोटोकॉर्ड। अब यहां पे एक जब बात आती है तो यहां पे हमें सी भी सही लग रहा है और डी भी सही लग रहा है, इसलिए जब एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था तो ये एग्जाम में क्वेश्चन बोनस हो गया था, और अगर हमें लगाना भी होगा तो हम लगाएंगे यहां पे सी। लेकिन बात आ जाती है हेयर्स ऑन बॉडी पे। डॉल्फिन के बॉडी पे हेयर्स नहीं मिलते, वेल के बॉडी पे हेयर्स नहीं मिलते, तो सी भी नहीं होगा, और डी के तो कई सारे एक्सेप्शन आते हैं, इसलिए 20 नंबर जो क्वेश्चन है इसको एग्जाम में बोनस दिया गया था। तुमने देखा होगा 20 नंबर ये जो क्वेश्चन था एग्जाम में इनको बोनस दिया गया था, क्योंकि बॉडी पे हेयर्स तो कई सारे ऐसे मैमल्स हैं जिनकी बॉडी पे हेयर्स नहीं मिलते, ठीक है, और बहुत सारे में ना परसिस्टेंट नोटोकॉर्ड भी नहीं मिलता है। 21 में चलें, बोला गया इनमें से कौन विविपैरस नहीं है, जल्दी से बताएं इनमें से कौन सा विविपैरस नहीं है, नॉट विविपैरस, जल्दी से बताएं भाई। क्वेश्चन नंबर 21, सबको मालूम होगा प्लेटिपस की बात करें ये ओविपैरस होता है, ये सारे मैमल्स हैं, ये सब विविपैरस होते हैं, जानते हैं ना सब। एक बार साइंटिफिक नेम मेरे साथ बोलेंगे सब लोग। प्लेटिपस की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, ऑर्निथोरिंकस। वेल की बैलेनोपटेरा। फ्लाइंग फॉक्स की बात करें तो फ्लाइंग फॉक्स के लिए क्या टर्म यूज करेंगे तुम बताओगे, एलिफेंट का एलिफास। फ्लाइंग फॉक्स के लिए तुम यूज करोगे टर्म क्या बोलते हैं, एनसीईआरटी क्या लिखती है फ्लाइंग फॉक्स के बारे में? नेहा, रिक, आशीष, रश्मि, सुजाता, अनुज, आरती। 20 में कुछ नहीं लगाएंगे, 20 बोनस गया था। 21 जल्दी से बताओ। फ्लाइंग फॉक्स की बात अगर करें तो फ्लाइंग फॉक्स का टेरोपस, बहुत बढ़िया, टेरोपस जाएगा आंसर। चलो तो इसका 21 का हमारा आंसर ए जाएगा, platypus. Which of the following characteristics mainly responsible for diversification of insects on land?
हमारी इस धरती पे इंसेक्ट पूरी तरीके से दुनिया में फैल गए, डाइवर्सिटी इतनी ज्यादा, कहते हैं कि सबसे ज्यादा इंसेक्टा ही होता है। अगर दस एनिमल हमने डिस्कवर किए हैं तो उसमें सात इंसेक्ट ही होता है। तो ऐसा क्या है इनमें खास कि ये पूरी दुनिया में इतनी ज्यादा डाइवर्सिटी के साथ मौजूद हैं? क्या इनका बायलैटरल सिमेट्री, क्या इनकी आंखें, क्या इनका सेगमेंटेशन? सेगमेंटेशन तो और में भी मिलता है, बायलैटरल सिमेट्रिकल तो और में भी मिलता है, तो वो क्यों नहीं डाइवर्सिफाइड हो पाए? इनकी एक्सोस्केलेटन के कारण। कहते ऐसा है कि जब धरती पूरी तरीके से अगर तबाह भी हो जाएगी, न्यूक्लियर बॉम्ब भी अगर गिरता है, तो उसके बाद भी कॉकरोचेस बच जाएंगे। जितने भी ज्यादातर इंसेक्टा है वो बच जाएंगे। ऐसा क्यों? इनकी जो एक्सोस्केलेटन होती है वो काइटिन की बनी हुई होती है, और काइटिन तुम जानते हो बड़ा ही सख्त होता है, जो चीज फंजाई में भी मिलती है। 23, select the taxon maintain mentioned that represents both marine as well as fresh water species. एक ऐसा फाइलम का नाम बताएं जिसमें मरीन तो मिल ही रहा है, साथ में फ्रेश वाटर भी मिल रहा हो। हाँ हाँ जल्दी बताओ। राधा, माजिदा, पल्लवी, शहनवाज, श्रीनिवास, शिवम, यूसुफ, जल्दी से बताएं। विपिन गुप्ता, शुभाकांत भारती। एक ऐसा फाइलम जिसमें मरीन भी मिले और जिसमें फ्रेश वाटर भी मिले। क्या सबको निडेरिया लग रहा है? क्योंकि ये तीनों ऐसे हैं जो हंड्रेड परसेंट मरीन हैं। इनके अलावे भी हंड्रेड परसेंट मरीन वाले और भी हैं। मैं नीचे से चलूं, टीनोफोरा है, इकाइनोडर्मेटा है, हेमिकॉर्डेटा भी होता है, यूरोकॉर्डेटा भी है, सेफेलोकॉर्डेटा भी है, कॉन्ड्रिस्थाइज भी है। ये जितने नाम मैंने बोले हैं सारे हंड्रेड परसेंट मरीन वाले हैं। फिर से बोलूंगा, टीनोफोरा है, इकाइनोडर्मेटा है, यूरोकॉर्डेटा है, सेफेलोकॉर्डेटा है, यूरोसेफेलो को मिलाकर प्रोटोकॉर्डेट कहते हैं। इसके अलावे हेमिकॉर्डेटा है और आखिरी में कॉन्ड्रिस्थाइज है जो हंड्रेड परसेंट मरीन होता है। ठीक है, आगे चलें। Planaria possesses high capacity of, planaria में क्या चीज मिलेगा? तो जानते हैं हम कि प्लेनेरिया में हाई कैपेसिटी ऑफ रीजनरेशन मिलती है। रीजनरेशन सबसे ज्यादा प्रॉपर्टी यहां पे देखने को मिलेगी। एक मरीन कार्टिलेजिनियस फिश जो कि इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करती है, उसके साइंटिफिक नेम के कॉमन नेम में ही वो चीज छुपी है जो कि इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करती है। प्रिस्टेस, शॉफिस, टोरपेडो, इलेक्ट्रिक आ गया ना, ट्राइगॉन, स्टिंगरे, स्कोलिडॉन, डॉगफिश। टोरपेडो आ रहा है आंसर? क्या टोरपेडो आ रहा है आंसर? हाँ भाई, टोरपेडो। चलें आगे। 27, टैक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखें करेक्टली मैच्ड कौन सा है। 2013 का सवाल है ये, 2013 का सवाल है। इंसेक्टा से क्या बिलोंग करते हैं? हाउस फ्लाई, जी हाँ। बटरफ्लाई भी, जी हाँ। सेट्सी फ्लाई, हाँ। सिल्वर फिश, बिल्कुल। सिल्वर फिश वही है जो पुरानी किताबों में हमें देखने को मिलती है। बिल्कुल सही लग रहा है पहला हमें। स्पाइनी एंट ईटर, अरे भाई स्पाइनी एंट ईटर कैसे आएगा इकाइनोडर्मेटा में? डक बिल्ड प्लेटिपस वाले मेंबर हैं ये स्पाइनी एंट ईटर। पाइसिस की बात करें, सिल्वर फिश तो आर्थ्रोपोडा में आती है, मछलियों में कैसे आ जाएगी? इंसेक्टा की बात करें तो इंसेक्टा में सारा चीज नहीं आएगा, क्योंकि हम जानते हैं ये चीज, इंसेक्टा कहने का मतलब इंसेक्ट दुनिया के सारे नहीं आ गए। आर्थ्रोपोडा में कई सारे क्लासेस हैं, जैसे क्रस्टेशियन का क्लास है तो उसमें प्रॉन आता है, ऐसे ही इंसेक्टा है तो उसमें कई सारे इंसेक्ट आएंगे, ऐसे ही कई सारे वहां पे क्लासेस बनाई गई हैं, ठीक है। तो आंसर 27 का ए जाएगा, पहला ही मिल गया हमें। 28 में चलें, पूछा गया है सेम फाइलम से कौन बिलोंग करेंगे, सेम फाइलम से कौन बिलोंग करेंगे, जल्दी से बताएं सेम फाइलम से कौन बिलोंग करेंगे। जाधव पल्लवी बताओ भाई, बताओ जल्दी से। सुप्रिया रानी, ओम सिंह महेर, अंजना चौधरी, सेम फाइलम से आओ देखते हैं। प्रॉन आर्थ्रोपोडा का है, स्कॉर्पियन आर्थ्रोपोडा का है, लोकस्टा आर्थ्रोपोडा का है। अरे यार पहला ही मिल गया। स्पंज पॉरीफेरा का, सी एनिमोन सिलेंट्रेटा का, मलेरियल पैरासाइट प्रोटोजोअन है, अमीबा प्रोटोजोअन है, मॉस्क्यूटो आर्थ्रोपोडा का है, अर्थवर्म एनालिडा है, पीनवर्म एस्केलमेंथिस का है। गलत, हमारा आंसर 28 का ए चला जाएगा, है ना सिंपल। 28 का आंसर ए जाएगा। अरे भाई लाइक्स बढ़ती रहनी चाहिए। 28 का आंसर ए है। आओ आगे बढ़ें क्वेश्चन नंबर 29 में। फाइलम और बाकी उनके कैरेक्टर दे रखे हैं, फाइलम और प्लस उनके कैरेक्टर हैं। तो identify the name of animal with one characteristic and the phylum class to which it's belong. जहां से बिलोंग करता है उसके बारे में बतानी है बातें तुम्हें। देखो और देखते हैं, पाइशियस की बात करें मछलियों में लिमुलस थोड़ी आएगा, लिमुलस तो किंग क्रैब है जो कि आर्थ्रोपोडा में मिलता है।
एडम्सिया सी एनिमोन पॉरीफेरा में कैसे मिलेगा यार, ये तो सिलेंट्रेटा का मेंबर है। पेट्रोमाइजॉन एक्टोपैरासाइट है, साइक्लोस्टोमेटा में मिलती है, बिल्कुल सही बात। इक्थियोफिस लिम्बलेस एम्फीबिया है ये, एम्फीबिया है ये। आंसर आ चुका होगा 29 का सी। 29 का सी आ रहा है तो तुम बिल्कुल सही हो। 29 का आंसर आएगा तुम्हारा सी, तो तुम बिल्कुल सही हो। चलते हैं आगे। Question number 30, one of the representative of phylum Arthropoda. Phylum Arthropoda, तुम सोच रहे हो भाई आर्थ्रोपोडा में मछली कैसे आ गई? थोड़ी देर पहले मैंने एग्जांपल एक दिखाया था तुम्हें, नीट 2013 का सवाल है ये। One of the representative of phylum Arthropoda, puffer fish, flying fish, cuttle fish, silver fish. Silver fish सबको याद होगा, सिल्वर फिश किताबों में मिलती है, वो आर्थ्रोपोडा ही होती है। आंसर क्या जाएगा? डी, सिल्वर फिश। और बाकी सब अलग अलग। पफर फिश तो हमारी एनसीईआरटी में है भी नहीं। फ्लाइंग फिश की बात करें तो मानकर चलो कि आ सकता है कोई ऐसा मछली जो एक्वेरियम में रहता हो। कटल फिश की बात करें तो सीपिया होता है कटल फिश। अभी तक जितने क्वेश्चन हुए टोटल आउट ऑफ 34 है ना, 34 हुए हैं। 34 में तुम्हारे कितने करेक्ट हैं? आधा स्लॉट तो हो चुका है, आधा और बाकी है। टोटल कितना आ रहा है? टोटल कितना आ रहा है नंबर? हर्षाली, दिया, सुजाता, अभिषेक, ममता, अनुज, प्रशांत, मोहित, प्रियंका, विनी, मिताली, रश्मि, सोनम, शिवम, जल्दी से बताओ कितने आ रहे हैं टोटल। हाँ, पीडीएफ आज सेव कर लूंगा मैं, भूल गया था कल। आउट ऑफ 30 किसी के 32 आ रहे हैं, किसी के 30 आ रहे हैं, किसी के 33 आ रहे हैं, किसी के 27 आ रहे हैं, किसी के 28 आ रहे हैं, किसी को 29 आ रहे हैं। बहुत अच्छा, तुम्हारी गलतियां भी हो रही हैं ना, समझ तो रहे हो ना, बहुत कुछ सीख तो रहे हो ना क्वेश्चन करने की कैसे होती है, मैं यहां कैसे कर रहा हूं, बस वैसे ही सिंपल तरीके से करना होता है। आगे आए क्वेश्चन नंबर 31 में, रेप्टाइल्स के कैरेक्टरिस्टिक्स यहां पे पूछे जा रहे हैं। रेप्टाइलिया, रेप्टाइल्स इसमें आते हैं, रेप, रेप्टम, रेपलम। क्लास रेप्टाइलिया की बात होगी तो body covered with moist skin नहीं, मॉइस्ट स्किन नहीं होता इनमें। फ्रेश वाटर एनिमल है नहीं, मरीन एनिमल्स है नहीं। Body covered with dry and cornified skin, बिल्कुल खुरदरा स्किन होता है, बॉडी पर स्केल्स होते हैं, जैसे छिपकलियां, सांप वगैरह निकालते हैं ना अपने scales. They do not have an external ear. NCERT लिखती है टिम्पैनम रिप्रेजेंट ईयर। आंसर हमारा डी जाएगा, आंसर हमारा डी जाएगा। देखो ना, सिंपल सी बात थी, एनसीईआरटी की लाइन है ये लिखी हुई, dry and cornified skin scales over the body are epidermal, they do not have external ears. 32, बोला गया उस एनिमल का नाम बताएं, उस एनिमल के ग्रुप का नाम बताएं, ओनली बाइसेक्सुअल मेन, एनसीईआरटी की लाइन है ये, ओनली बाइसेक्सुअल मेन। निडेरिया में तो जानते ही मेटाजेनेसिस होता है, तो एसेक्सुअल सेक्सुअल दोनों मिलेगी। पॉरीफेरा में एसेक्सुअल फ्रेगमेंटेशन वो भी मिलेगा, सेक्सुअल तो मिलेगा ही मिलेगा, गैमेट्स के होते हैं फ्यूजन। प्रोटोजोआ की बात करें तो बहुत नीचे का ग्रुप है, एसेक्सुअल सेक्सुअल तो मिलेगा ही। प्रोटोजोआ में अमीबा में बाइनरी फिजन मिलती है। टीनोफोरा में एनसीईआरटी लिखती है reproduction is only by sexual means, reproduction में सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही होगा टीनोफोरा के केस में, याद रखेंगे। 33 एनिमल कैरेक्टरिस्टिक और कौन से टैक्सॉन से बिलोंग करते हैं, तो जल्दी से बताना है तुम्हें, बस एलिमिनेट करो आंसर आ जाएगा तुम्हारा, एलिमिनेट करो आंसर आ जाएगा। सिल्वर फिश यार कॉर्डेटा में कैसे, तो आर्थ्रोपोडा का मेंबर है, मछली थोड़ी है जो पेक्टोरल और पेल्विक फिन्स देखने को मिलेगी। निडेरिया की बात करें ट्रिप्लोब्लास्टिक थोड़ी होती है, डिप्लोब्लास्टिक होती है। हम्म एरेक्निडा, मिलीपीड, ये सब मानकर चलो आर्थ्रोपोडा में आ रहा है, तो आर्थ्रोपोडा का तो dorsal nerve cord, ventral nerve cord यहां पे अगर बात करें तो वेंट्रल नर्व कॉर्ड तो चलो ठीक भी है, लेकिन मिलीपीड जो है वो आर्कनिडा में थोड़ी आती है, ये तो एग्जाम्पल ही अलग है, एनसीईआरटी में तो है भी नहीं। Duck billed platypus, oviparous Mammalia, answer हमारा डी आएगा, 33 डी। ज्यादा सोचने का ही नहीं इसमें, जब हमें साफ तौर पे पता चल रहा है कि मैमलिया में डक बिल्ड प्लेटिपस आता है जिसे ऑर्निथोरिंकस कहते हैं, और ये ओवीपैरस होता है, पूरे मैमलिया में एक्सेप्शन तो यही है ना ओवीपैरस और विविपैरस के मामले में, तो हमारा 33 का आंसर डी चला जाएगा। 34 दो नाम है यहां पे, शार्क नाम है और डॉग फिश है जिसे स्कोलियोडॉन कहते हैं। Differ from skates and rays because, ये थोड़ा सा क्वेश्चन एक अलग फॉर्मेट में आया था, नीट 2013 का ये क्वेश्चन था। ये हमारी एनसीईआरटी का क्वेश्चन नहीं है, ये आउटसाइड एनसीईआरटी था, क्योंकि चलो ये नाम तो हमारे एनसीईआरटी में है, ये नाम भी हमारे एनसीईआरटी में है, स्केट्स और रेज ये नाम हमारे एनसीईआरटी में नहीं है। मानकर चलें कि ये भी मछलियां हैं अगर, तो इनको कैसे हम रिप्रेजेंट करते हैं, उनके पेक्टोरल फिन्स में अंतर देखने को मिलता है। तो बस ये ध्यान रखेंगे कि शार्क मछली और डॉग फिश, जब ये सब चीजें हम लोग देख रहे होंगे तो इनमें जो अंतर होता है यहां पे, क्योंकि दोनों बिलोंग करते हैं कॉन्ड्रिक्थाइस से ही बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो आंसर क्या चला जाएगा, डी। मतलब सिंपल से याद रखेंगे ना कि इनकी जो पेक्टोरल फिन्स होती है ना, उनमें होता है डिस्टिंक्शन, अंतर उसमें होता है, ठीक है, बस ये बात याद रखेंगे।
ओके, 34 का आंसर क्या जाएगा? डी। इसको याद रखेंगे, ये एनसीईआरटी में नहीं है, ये question out of the syllabus पूछा गया था। 34 का answer D. 35, 35, which one of the following is one of the path followed by air or O2 during respiration in the adult male Periplaneta americana as it enters the animal body? As it enters the animal body. बताएं जरा, जल्दी से बताएं। नीट 2013 कर्नाटका का पूछा गया सवाल। इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, आंसर आराम से हो जाएगा क्योंकि सिंपल है यहां पे चीज, सिंपल है यहां पे चीज। यहां कोई ब्रोंकियल ट्यूब नहीं होती। देखो रूट बड़ी सिंपल सी बात है। अगर हम बात कॉकरोच की करें तो कॉकरोच में 10 पेयर्स ऑफ स्पाइरिकल्स होते हैं, लैटरल साइड पर स्पाइरिकल्स देखने को मिलेगा। डायरेक्ट उसमें डायरेक्ट रेस्पिरेशन बोलते हैं, डायरेक्ट स्पाइरिकल से चीजें इंटर होंगी और डायरेक्ट उनके टिश्यू तक पहुंच जाएगी। तो देखो स्पाइरिकल्स इन मेटाथोरैक्स, ठीक है भाई, मेटाथोरैक्स में भी होगा। ट्रैकिया से ट्रैक्योल्स, फिर ऑक्सीजन डायरेक्ट इनको सेल्स में चले जाते हैं, ठीक है। Spiracles in prothorax, tracheoles, trachea. Tracheoles के बाद ट्रैकिया कैसे होगा, क्योंकि ट्रैकिया बड़ी चीज है, ट्रैक्योल्स छोटी चीज है, और हाइपोफैरिंक्स का कोई रोल तो है नहीं इसमें, स्पाइरिकल्स तो आएगा ही आएगा। 35 का आंसर ए आ रहा है, तो तुम बिल्कुल सही हो। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल में। ये वैसे क्वेश्चन कॉकरोच वाले टॉपिक से लिया गया है, यहां पे कॉकरोच वाले टॉपिक से। 36 फेरिटीमा की बात करें और इनके क्लोज रिलेटिव जो हैं वो अपने नरिशमेंट कहां से लेते हैं। ये तो बचपन में तुमने पढ़ा होगा कई बार, ये एग्जाम्पल है ना, फेरिटीमा का एग्जाम्पल कई बार पढ़ा होगा तुमने। जैसे डिकम्पोजिशन टॉपिक इकोलॉजी में पढ़ते हैं हम, वहां पे अर्थवर्म आते हैं, तो अर्थवर्म सड़े गले चीजों पे डिपेंडेंट रहते हैं, तो अर्थवर्म डिकेइंग फॉलन लीव्स और सॉइल ऑर्गेनिक मैटर पे डिपेंडेंट होंगे। तो 36 का आंसर बी चला जाएगा। चलो भाई ये बताओ, in which one of the following the genus name, its two characters and its phylum are not correctly matched, whereas the remaining these are correct. बताना है इसमें नॉट करेक्ट कौन सा है। इसमें से तुमसे पूछा गया है ना गलत कौन सा है, इनमें से पूछा गया तुमसे गलत कौन सा है, ये बताएं।
पाइला की बात करें, एप्पल स्नेल मोलस्का का मेंबर है, सेगमेंटेड बॉडी नहीं मिलती। हम ये बात जानते हैं पाइला में अनसेगमेंटेड बॉडी मिलती है, सेगमेंटेशन तो बस तीन में मिलता है, एनलिडा में, आर्थ्रोपोडा में और कॉर्डेटा में। पहला गलत हो गया। एस्टेरियास स्टारफिश कहते हैं, स्पाइनियस किंड इकाइनोडर्मेटा बिल्कुल सही, वाटर वेस्कुलर सिस्टम है बिल्कुल सही। साइकॉन की बात करेंगे, साइकॉन की बात करेंगे, एस्टेरियास स्टारफिश में वाटर वेस्कुलर सिस्टम क्या पूछा गया था, नॉट करेक्ट ना, हाँ तो ये तो सही है बिल्कुल। हाँ साइकॉन की बात करें, पोर बियरिंग पोरीफेरा बिल्कुल सही है, पेरीप्लानेटा में ज्वाइंटेड अपेंडेजेस, काइटिनियस एक्सोस्केलेटन बिल्कुल सही है। आंसर ए जाएगा क्योंकि ए गलत है, बॉडी अनसेगमेंटेड होना चाहिए। ए आ रहा है आंसर सबका, ए आ रहा है तो बिल्कुल सही हो तुम। Question number 38, which of the following pair of animal are similar to each other pertaining to the features stated against them? मतलब सही बताना है इसमें कौन सा है। चलो भाई जल्दी से बताओ क्या लग रहा है तुम्हें, सही कौन सा है। ये रिपीट हो चुका है, कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। देखो जरा, विविपैरिटी की बात होगी, ऑर्निथोरिंकस कैसे आएगा, क्योंकि ऑर्निथोरिंकस तो ओविपैरस होता है। टेरोपस को मान भी लें विविपैरस, लेकिन ये तो गलत है। थ्री चैम्बर्ड हार्ट क्रोकोडाइल में नहीं होती, फोर चैम्बर होता है। मेटामेरिक सेगमेंटेशन एस्कैरिस में नहीं मिलेगा, एनकाइलोस्टोमा में नहीं मिलेगा, इसमें कभी नहीं, क्योंकि इसके आगे एनलिडा से स्टार्ट होगा। ये दोनों तो एस्केलमेंथिस के मेंबर हैं। सी हॉर्स और फ्लाइंग फिश की बात करें तो इनमें कोल्ड ब्लडेड होता है, क्योंकि मेंबर तो हैं पाइसेस के, मछलियों की बात चल रही है तो होते ही तो कोल्ड ब्लडेड हैं, क्योंकि एप्स और मैमल ही सिर्फ वार्म ब्लडेड हैं। पोइकिलोथर्म्स इन्हें बोला जाता है। आंसर डी आ रहा है, डी आ रहा है, तुम बिल्कुल सही हो, डी। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 क्या पूछा गया है क्वेश्चन कि which one of the following categories of animals is correctly described with no single exception. और पूछा गया करेक्टली डिस्क्राइब्ड का। ऐसा ही एक और क्वेश्चन आ चुका है, याद आ रहा होगा तुम्हें, ऐसा ही एक और क्वेश्चन आ चुका है। ऑल रेप्टाइल्स पजेसेस स्केल्स, सब में तीन चैम्बर नहीं, चार चैम्बर है क्रोकोडाइल वाला। दुनिया के सारे के सारे बोनी फिशेस ऑस्टिस्थाइज के पास फोर पेयर ऑफ गिल्स मिलेगी और अपर कूलम तो होगा ही होगा, बिल्कुल सही। ऑल स्पंजेस आर मरीन, नहीं, एनसीईआरटी लिखती है जनरली स्पंजेस जो होते हैं वो मरीन में होते हैं, जनरली कह रही है, अगर यूजुअली कह रही है, मोस्ट ऑफ दी कह रही है, मतलब फ्रेश वाटर में तो मिलते होंगे, जैसे Spongilla fresh water sponge. All mammals are viviparous, अरे नहीं, सोचो ना कितनी बार एक ही चीज रिपीट हो रही है।
कितनी बार एक ही चीज रिपीट हो रही है, ऑर्निथोरिंकस आ रहा है बार बार, क्रोकोडाइल आ रहा है बार बार, सेम उसी ट्रेंड पे क्वेश्चंस चलते चले जा रहे हैं। अभी हम लोग 2012 मेंस का क्वेश्चन देख रहे हैं। 39 का आंसर यहां पे बी चला जाएगा। What will you look for to identify the sex of the following? अगर सेक्स देखना है इनमें से तो क्या चीजें देखते हैं हम? अगर पहचानना है हमें किसी को तो क्या कैसे पहचानेंगे कि कौन मेल है और कौन फीमेल है? इसको पहचानने के लिए तुम्हें क्या करना होगा? फीमेल एस्कैरिस की बात करें तो कर्व मिलेगी नहीं। कई बच्चे बोलेंगे कि एनसीईआरटी में सर फीमेल को कर्व बना रखा है, फीमेल को कर्व बना रखा है, नहीं, जगह कम है एनसीईआरटी के पास, इसलिए इसको ऊपर से नीचे कर रखा है। कर्विंग मेल में होती है, फीमेल में नहीं। मेल फ्रॉग के पास एक कॉपुलेटरी पैड होता है ऑन the first, तो ये चीज भी गलत है, ये पूरा स्टेटमेंट तो वैसे लिखा हुआ है नहीं। तो यहां पे मिलता है कॉपुलेटरी पैड, लेकिन फर्स्ट पे नहीं मिलता, आखिरी में मिलेगा ये, फर्स्ट फोर विंग्स पे नहीं मिलती है। फीमेल कॉकरोच की बात करें और मेल कॉकरोच, दोनों में एनल सरकाई होता है, एनल स्टाइल से पहचानते हैं कि वो मेल है। मेल शार्क कॉन्ड्रिस्थाइस का मेंबर है, इनमें क्लैस्पर पेल्विक फिन्स, ये एनसीईआरटी की लाइन है कि male bear claspers, male bear claspers है ना, एनसीईआरटी की लाइन है ऑन their pelvic fins. तो मेल के पास ये चीज होती है, फीमेल के पास ये चीज नहीं होती। तो 40 का आंसर क्या जाएगा हमारा? डी जाएगा आंसर, एनसीईआरटी की लाइन है ये। Question number 41, Which of the following group of animals is correctly matched with its characteristic feature without any exception? ऐसे फॉर्मेट के कई सारे क्वेश्चन बनते हैं इस चैप्टर में। चलें जल्दी से बताएं। 41 number, question number 41, without any exception. Reptilia की बात करें, तीन चैम्बर नहीं, चार चैम्बर वाले भी हैं। कॉर्डेटा में माउथ मिलेगा, अपर एंड लोअर जॉ नहीं, साइक्लोस्टोमेटा में नहीं मिलती। कॉन्ड्रिस्थाइस की बात करें तो कार्टिलेजिनियस बिल्कुल सही। मैमलिया में हमेशा यंग वन को दिया जाएगा, हमेशा विविपैरस होगा क्या? नहीं, वो भी पैरस वाले तो हैं ही ऑर्निथोरिंकस। कितनी बार रिपीट हो गई है ना, तुम देख सकते हो। 41 का आंसर क्या जाएगा हमारा? आंसर जाएगा इसका सी। यहां तक सबका क्लियर है? चलें आगे, आओ आगे बढ़ते हैं। Question number 42, दो कैरेक्टर हैं और फाइलम के साथ करेक्ट मैचेस में तुम्हें करना है। अस्कैरिस है, एनालिडा से बिलोंग करेगा क्या? अस्कैरिस तो आते हैं एस्केलमेंथिस के मेंबर पे। सलामेंड्रा एम्फीबियंस में है, सलामेंड्रा एम्फीबियंस में है। टिम्पैनम रिप्रेजेंट्स द ईयर, बिल्कुल सही बात। फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल, बिल्कुल सही बात। तो ये तो हमें पूरी तरीके से करेक्ट लग रहा है। चलो आगे देख लेते हैं। टेरोपस की बात, स्किन पॉजेसिंग हेयर मैमल्स में आता है, ज्यादातर में मिलेगा ही, ओविपैरस नहीं है, विविपैरस होते हैं, क्योंकि मैमल्स में ओविपैरस सिर्फ और सिर्फ ऑर्निथोरिंकस की बात होती है। ऑरेलिया की बात करें, सिलेंट्रेटा में आकर ऑर्गन लेवल नहीं, टिश्यू लेवल होता है। 42 का आंसर बी, 42 का आंसर बी आएगा। 42 में अगर बी आ रहा है तो तुम सही हो। 43, 43 इस क्वेश्चन को करें। Which one of the following statement is totally wrong पूछा गया है about the occurrence of notochord while the other three are correct. तो तुम्हें इसमें से चूज करना है कि रॉन्ग कौन सा है। रॉन्ग कौन सा है तुम्हें इसमें से चूज करना है। एक तो तुम्हें साफ तौर पे गलत मिल रहा है, it is present only larval tail in ascidian, बिल्कुल एसिडिया सल्पा डोलियोलम में लार्वा के टेल में मिलती है, यूरोकॉर्डेटा का मेंबर है, सही लाइन है ये। It is replaced by vertebral column in adult frog, बिल्कुल जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं सब में वर्टिब्रल कॉलम आ जाता है। It is absent throughout life in human from the very beginning, गलत। शुरुआत में तो हम में होता है ना, एम्ब्रियोनिक लाइफ में तो हम में होता है ना, बाद में ये चीज बदलती है ना वर्टिब्रल कॉलम में। हमारे पास भी कभी नोटोकॉर्ड था अपने एम्ब्रियोनिक पीरियड में, लेकिन बाद में कन्वर्ट हो चुका, बाद में कन्वर्ट हो चुका वर्टिब्रल कॉलम में, ठीक है। एम्फियोक्सस में बात करें तो पूरी लाइफ भर प्रेजेंट होता है एम्फियोक्सस लेंसलेट ब्रैंकियोस्टोमा में। आंसर हमारा सी जाएगा, 43 का आंसर सी। 44 में आ जाएं, 44 में आ जाएं। फ्रॉक से क्वेश्चन पूछा गया है, 2011 मेंस का क्वेश्चन है ये। Consider the following four statements. Common frog Rana tigrina, select the correct option stating which ones are true, which ones are false. तो ऐसे क्वेश्चन 2011 में ये पूछे गए, तो बताओ जल्दी से क्या लग रहा है answer. On dry land, it would die due to lack of oxygen if its mouth is forcibly kept closed for a few days. अरे नहीं, हम ये बात तो जानते हैं अच्छे से हम ये बात तो जानते हैं अच्छे से कि अगर इसके माउथ को भी बंद कर दिया जाए तो अपनी स्किन से रेस्पिरेशन स्टार्ट कर देगा, लेकिन वो स्किन मॉइस्ट होना चाहिए। यहां पे बोला जा रहा है ड्राई लैंड, अरे अगर मॉइस्ट स्किन होगा तभी तो वो रेस्पिरेशन कर पाएगा ना अपने स्किन से। तो पहला की बात करें तो पहला हमारा मॉइस्ट आना चाहिए। It has four chamber heart, बिल्कुल सही, तो ट्रू करें, इसको फॉल्स करें। कोई मिल रहा है ऐसा? ऐसा मिल गया है, पहला आंसर हमारा डी जाएगा। फ्रॉग में चार चैम्बर थोड़ी हो गया, फ्रॉग में तीन चैम्बर ना, मैंने ये कैसे कर दिया, एक सेकेंड। फॉल्स की बात हो गई, it has four chambered heart, नहीं, तीन चैम्बर्ड हार्ट होते हैं, तो ये भी फॉल्स आ गया। ऐसा मिल रहा है कोई? चलो एक बार चारों देख लेते हैं। On dry land it turns uricotelic from ureotelic. क्या लगता है यूरिको से यूरियो में बदल सकते हैं क्या? यूरिको से यूरियो में बदल सकते हैं क्या? जल्दी बताओ, ये बेसिक सी चीज है, ये हमें मालूम होना चाहिए। हाँ क्या पूछा गया, वही ना पूछा गया, फॉल्स ट्रू। हाँ, it has four chambered heart की अगर बात करें तो ये तो फॉल्स है। फ्रॉग के पास चार चैम्बर हार्ट होते नहीं, तीन होते हैं, दो ऑरिकल और एक वेंट्रिकल। और ड्राई लैंड वाला तो false false. On dry land it turns uricotelic, ये भी बिल्कुल सही लग रहा है। Its life history is carried on in pond water, तो लाइफ हिस्ट्री वही होती है। आंसर सी लगाएंगे, आंसर सी लगाएंगे। सी आ रहा है सबका, सी होना चाहिए, आंसर सी आएगा बिल्कुल। आंसर यहां पे सी जाएगा, क्योंकि जानते हैं हम ये दोनों तो फॉल्स आ रहा है और बाकी ये दोनों तो ट्रू आएगा। हाँ तो आंसर सी लगाएंगे, 44 का आंसर सी, 44 का आंसर सी लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि ड्राई लैंड की जगह मॉइस्ट होना चाहिए था, चार चैम्बर तो होते नहीं इसमें। हाँ सिंपल है। 45 में लगाओ, कुछ डायग्राम्स हैं, कुछ डायग्राम्स हैं, Platyhelminthes, Coelenterata, Mollusca, Arthropoda. A and D respire mainly through body wall. A चलो बॉडी वॉल से कर भी ले, डी बॉडी वॉल से कैसे करेगा? B and C show radial symmetry, ये बायलैटरल सिमेट्री करता है। A and B have cnidoblast for self defence, B के पास तो है, ए के पास तो थोड़ी होगा cnidoblast. C and D have a true coelom, बिल्कुल ट्रू सिलोम होगा क्योंकि सिलोमेट कैटेगरी में आते हैं। 45 डी, 45 आंसर डी आ रहा है ना सबका आंसर डी, हाँ डी आ रहा है तो तुम बिल्कुल सही हो। चलें 46 में, One example of animal having a single opening to the outside that's a both mouth as well as anus. बोला जा रहा है कि एक ही ओपनिंग है जो माउथ का काम भी कर रहा और एनस का काम भी कर रहा, जिसे ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान कहते हैं, जिसे ट्यूब विद इन ट्यूब हम लोग में है तो इनमें ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान है। तो बताओ फैसियोला आ रहा है क्योंकि ये प्लेटी हेलमिन्थिस का मेंबर है, फैसियोला आ रहा है क्योंकि ये प्लेटी हेलमिन्थिस का मेंबर है। बात समझ गए होगे तुम। अगले सवाल में चले हम लोग क्वेश्चन नंबर 47 में, क्वेश्चन नंबर 47 में चले। Which one of the following statement about all the four of a Spongilla, leech, dolphin and penguin is correct? ये चारों के बारे में कौन सा स्टेटमेंट पूरी तरीके से करेक्ट है? और देखते हैं, पेंगुइन होम्योथर्मिक है, बिल्कुल बर्ड है, well remaining three are poikilothermic. जो और बचे हुए तीन, नहीं नहीं नहीं, डॉल्फिन भी होम्योथर्मिक है, पहला स्टेटमेंट गलत। Leech is a fresh water form while all others are marine, और सारे मरीन हैं। नहीं नहीं, ये स्पंजिला फ्रेश वाटर का है। Spongila has special collared cells called choanocytes not found in the remaining three, बिल्कुल सही। 47 का सी आ रहा है, 47 का सी आ रहा है, बिल्कुल सही हो तुम। आओ 48 में चलें। Which one of the following kind of animals are triploblastic? ये लो, इतना सिंपल सा क्वेश्चन है 2010 का। ट्रिप्लोब्लास्टिक कौन है इसमें से? Corals diplo, Ctenophora diplo, sponges diplo, flatworms triplo, क्योंकि प्लेटीहेलमिन्थिस से पहली बार ट्रिप्लोब्लास्टिक स्टार्ट हो गई थी, तो आंसर हमारा ए जाएगा, है ना। चलो 49 में आ जाओ, 49 में आ जाओ, 49 में आ जाओ। ये भी 2010 का ही क्वेश्चन है। राउंड वर्म्स आर सीडोसिलोमेट, बिल्कुल सही है भाई पहला। मोलस्क आर एसिलोमेट नहीं, सिलोमेट होता है। इंसेक्ट सिलोमेट होता है। फ्लैटवर्म्स की बात करें एसिलोमेट होता है। 49 का आंसर ए। अब तो इजी हो गया होगा पूरा पूरा का पूरा। तो 49 का आंसर क्या जाएगा? ए जाएगा। आओ 50 में चलते हैं। In which one of the following organism its excretory organs are correctly stated? इनके एक्सक्रीटरी ऑर्गन के बारे में थोड़ा सा अर्थवर्म जो है ना, अर्थवर्म हमारे टॉपिक में नहीं है, तो ये मैं बता दूं, ये तीन तरह के बिल्कुल सही हैं। एसआईपी याद रखेंगे इसमें, सेप्टल नेफ्रेडिया, इंटेगुमेंट्री नेफ्रेडिया और फेरेंजियल नेफ्रेडिया।
ह्यूमंस में किडनीज हैं, टीयर ग्लैंड को हम नहीं रखते एक्सक्रीटरी ऑर्गन में। सब बच्चे जानते भी होंगे ये चीज कि टीयर को हम नहीं रखते, टीयर ग्लैंड को एक्सक्रीटरी वाले पार्ट में। कॉकरोच में इंटेरिक सीका का काम नहीं होता, ये कहीं ना कहीं इंटेरिक सीका जो है ना, ये अर्थवर्म में होती है, अर्थवर्म में शायद होती है, कंफर्म नहीं हूं मैं इस पे इंटेरिक सीका पे, ठीक है, क्योंकि इंटेरिक सीका तो कॉकरोच में तो नहीं मिलता, क्योंकि कॉकरोच हमने डिटेल में पढ़ा है। फ्रॉग की बात करें, फ्रॉग में किडनी या स्किन और बक्कल एपिथेलियम से यहां से नहीं काम चलेगा एक्सक्रेशन का, आंसर हमारा बी जाएगा। अर्थवर्म में याद रखेंगे तीन तरह की नेफ्रेडिया होती है, सेप्टल, इंटेगुमेंट्री और pharyngeal. Next question number 51, crocodile और पेंगुइन सिमिलर हैं वेल और डॉग फिश के, in which one of the following feature, in which one of the following feature. बस आखिरी क्वेश्चन है ये आज का, आखिरी क्वेश्चन है ये आज का। क्रोकोडाइल और पेंगुइन किसके, वेल और डॉग फिश के कंपैरिजन में, possesses a solid single stranded, single नहीं होता, single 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 single, solid नहीं होता भाई, हॉलो होता है। कॉर्डेटा में हॉलो होगा। Lay eggs and guard them till they hatch, whale अंडे नहीं देते, वेल बच्चा देता है। पॉजेसेस बोनी स्केलेटन नहीं, डॉग फिश में बोनी नहीं मिलती, डॉग फिश स्कोलिडॉन है, इसमें मिलता है कार्टिलेजिनियस, आंसर डी जाएगा। 51 का आंसर डी, 51 का आंसर डी। लाइक्स बढ़ती रहनी चाहिए यार। टोटल हमने 51 क्वेश्चन और शुरू में 4 किए थे 2020 के, तो टोटल 55 क्वेश्चंस आज हमने किए हैं। आउट ऑफ 55 कितने करेक्ट हैं? आउट ऑफ 55 तुम्हारे कितने करेक्ट हैं? हम्म, आउट ऑफ 55 तुम्हारे कितने करेक्ट हैं? राधा, निक्की, रतन, कल्याण, विपिन, पूजा, प्रभाकर, शिफाना, सीमा, मजीदा, आरवी। अर्थवर्म और फ्रॉग हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन ये बेसिक से कुछ क्वेश्चन है जो हमें आने चाहिए कम से कम। हाँ बहुत अच्छा, जिसके भी 54 में 45 के आसपास है ना या उसके ऊपर है वो बिल्कुल सही है। 45 के आसपास के रेंज में वो बिल्कुल सही है। 40 से नीचे जा रहा है ना तो अभी बहुत मेहनत करने की जरूरत है इसमें, और मेहनत तुम कर ही रहे हो। ये श्रेष्ठ बैच 19 मई को लॉन्च हुई है, जिसमें मेरी अभी एक class हुई है। ये ट्वेल्थ की श्रेष्ठ बैच है। जो बच्चे Unacademy Plus Subscription लेने वाले हैं वो कोड यूज करेंगे KUMARLIVE। तुम अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करोगे ये कोड KUMARLIVE। दो तरह के SUBSCRIPTION के मॉडल हैं, प्लस और आइकनिक। जो बच्चे नीट 2021 में देने वाले हैं 3 मंथ का SUBSCRIPTION का प्लान, 2022 वाले ये लेंगे, 2023 वाले ये लेंगे।
हर एक SUBSCRIPTION के कॉस्ट में टेन परसेंट का डिस्काउंट होगा after applying KUMARLIVE referral code. ऐसे ही आइकनिक SUBSCRIPTION है, इसमें भी ऐसे ही बेनिफिट मिलते हैं। हाँ, पीडीएफ इसका डाउनलोड करना है, पीडीएफ में सच में याद दिला दिए तुम भाई, ठीक डिस्कार्ड कर देता तो फिर खेल खत्म था। चलो तो ये हो गया एक्सपोर्ट, ये हो गई पीडीएफ बन गई animal kingdom beats for biology. चलो भाई, तो ये बन गई एनिमल किंगडम की पीडीएफ। ठीक है भाई, बहुत अच्छा, तुम याद दिला दिए, आखिरी में मुझे रोज याद दिला देना। तो मिलते हैं भाई हम लोग फिर ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे। आज अग्नि परीक्षा में हम लोग एनिमल टिश्यू स्टार्ट करने वाले हैं। सेशन को लाइक जरूर करना, सेशन को शेयर करो। और ये हमने चार चैप्टर कंप्लीट कर लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज में। कल हम लोग पांचवा चैप्टर करेंगे जिसका नाम होगा morphology of the flowering plants. Okay, चलो भाई, तो फिर मिलते हैं हम लोग अगली class में। और नीचे लिंक दे रखा होगा, शाम में चार बजे भी मिलना है हमें, जिसमें Most Expected Questions हमने देखेंगे। ठीक है, चलो भाई, तो मिलते हैं अगली class में। Okay, bye bye, thank you. Special class है हमारी दस मिनट में ही, ठीक है। और जो बच्चे प्लस पे आना चाहते हैं, कोड तो सबको मालूम होगा, KUMARLIVE कोड को यूज करते हैं और प्लस पे आने के लिए। Bye bye, thank you. Telegram channel को ज्वाइन कर लेंगे, Beats For Biology, वहीं ये पीडीएफ तुम्हें मिल जाएगी जो बच्चे नहीं हैं, ठीक है।